जहीं दोस्तों, मैं श्वेता, आज की वीडियो में हम बताना चाहते हैं कि मेंस का एक्जाम निकल चुका है, बहुत तो फीजिकल की त्यारी में पूंता लग चुके होंगे, ठीक है, तो फीजिकल की त्यारी को बहुत ध्यान से करना है, यह नहीं कि आप एकदम लापरवाह तो भी मैंने बैंडेज बांद के वहां पर डॉनिंग कम्पलीट कर लिया था और जो तीन फीट के जंप है वह भी बहुत इजी होती है, अभी आप फॉर्स टैम ट्राई करेंगे तो अराम से तीन फीट जंप कर सकते हैं, जब तीन है तो तीन, चार पर प्रैक्टिस इतना बहुत बहुत ही ईजी है, तो फीजिकल, इसका बिलकुल टफ नहीं है, अराम से हलका हलका प्रैक्टिस करेंगे तो हो जाएगा, कुछ लोग जो घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो नहीं जाना चाते हैं किसी एकेडमी में प्रैक्टिस करने के लिए तो वह बहुत मेरा छोटा सा फिल्ल था वहां प्रैक्टिस करते थे उसका 11 राउंड जब हम करते थे तब एक किलोमेटर कंप्लीट होता था ठीक है तो कोई भी जगह पर कर सकते हैं आप प्रैक्टिस के लिए नहीं बस थोड़ा लापरवाहनी बनना है ध्यान देना है जैसे मैंने थोड़ा कंजूसी किया था मेरी परिस्थिति वैसी नहीं थी तो पुआल मैंने मंगाया था उस पर मैं प्रैक्टिस करती थी जिसके एक गदा मंगा लिजेगा जाता कॉस्त नहीं लगता है अगर आप कही एकडमी में जाते है तो वहाँ भूत खर्च बनता है अगर आप वहां पर यह सब चीजे मंगा सकते हैं तो बहुत कम में ही हो जाएगा गदा मंगा लिजे और बालू गिरवा लिजे नौ फिट एकड कर सकते हैं वैसे भी लड़के अगर थोड़ा सा बूस्ट अब करें हलका रणिंग बढ़ा ले तो अराम से उनका फीजिकल निकल जाता है ठीक है तो टफ बिल्कुल नहीं है इसका फीजिकल जितना टाइम दिया जा रहा है उस हिसाब से तो कोई भी कर सकता है तो इस बात बिल्कुल परिशान नहीं होना है कि इसके बहुत जादा दिन का प्रैक्टिस चाहिए जल्दी ही फीजिकल आने वाला है तो ऐसा कुछ नहीं है सही खान पान रखिए खान पान भी बहुत जरूरी है सही खान पान रखिए और रेगुलर अपना प्रैक्टिस कंटिन्यू र और जो आज बता रहे हैं कि हाँ कोई मिस्टेक नहीं करना है तो बस उस बाते ध्यान देना है धन्यवाज जैहिल